नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA Hindi model question paper के बारे में, यानी कि इस वीडियो में क्वेश्चन और आंसर दोनों इंक्लूडेड होंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जाम के लिए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो है वो नई शिक्षा नीति के आधार पर हैं और आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है और क्वेश्चन रिपीटेड भी हैं। एक एक क्वेश्चन मैंने फिल्टर करके रखा है और मैंने ये भी जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा उसका क्वेश्चन और आंसर दोनों का बताऊंगा और दोनों को आप लोगों को समझाने का भी प्रयास करेंगे। और मैं आपको बता दूं, ये इस बार आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के आधार पर जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्योंकि आप सभी को बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर नई शिक्षा नीति के आधार पर कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप सभी को मालूम है कि इस बार पैटर्न पूरा का पूरा चेंज हो चुका है। भारत के लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटियों में जो इस बार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एग्जाम का जो पैटर्न होगा वो सब्जेक्टिव बेस का होगा, यानी कि क्वेश्चन जो आएंगे वो लोगों आप लोगों का आंसर में क्या लिखना होगा, रिटन एग्जाम होगा, यानी उत्तर पुस्तिका मिलेगी उस पर आप लोगों को लिखना होगा भारत के लगभग लगभग यूनिवर्सिटियों में। हालांकि कुछ यूनिवर्सिटियों में जो एग्जाम का पैटर्न हो सकता है, उसमें हो सकता है कुछ क्वेश्चन अति लघुत्तरीय आए, कुछ विस्तृत उत्तरीय आए, कुछ लघुत्तरीय आए, ठीक है, इस प्रकार का पैटर्न हो सकता है। और कुछ यूनिवर्सिटियों में इस प्रकार का पैटर्न हो सकता है, मैं आपको बता दूं, जिसमें कुछ बहुविकल्पीय क्वेश्चन हो सकते हैं, अति लघुत्तरीय होते हैं, लघुत्तरीय हो सकते हैं और विस्तृत उत्तरीय हो सकते हैं। इन चार बेस का जो क्वेश्चन है, इन चारों बेस के क्वेश्चन, इस प्रकार के क्वेश्चन, ठीक है, पूछे जा सकते हैं। तो ये ध्यान में रखिएगा। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि जिन छात्रों का एग्जाम 2022 में उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को लास्ट तक देखना अगर आप लोगों को अच्छे से अच्छे ऐसे मेरे द्वारा समझना है तो, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता दूं, ये सारे क्वेश्चन आपके लिए पूरी तरह हेल्पफुल इसलिए होने वाले हैं क्योंकि मैं आपको वही क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूं जो कि एग्जाम में कई बार पूछे भी जा चुके हैं पिछले सालों में, ठीक है। बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक क्वेश्चन हम आप लोगों को पढ़ाते हैं और आप लोग को आंसर भी बताएंगे। और हम चलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में जो रखा है वो है छायादोत्तर कविताओं के अंतर्गत किन कविताओं को स्थान दिया गया। पचास नंबर इसलिए मैं स्टार्ट कर रहा हूं, आपको मैं बता दूं कि ये जो क्लासेज हैं वो कई दिन से चल रही हैं। तो पहली जो क्लास हुई थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने फिल्टर किए थे जो कि एक से पच्चीस थे। एक से पच्चीस के बीच जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बताए। एक से पच्चीस के बाद दूसरी क्लास आई, दूसरी क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था जो पच्चीस से लेकर उनचास तक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनते थे उसमें, हालांकि पूरे के पूरे मैं पच्चीस नहीं बताया हूँ, लेकिन उसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे जो कि हेल्पफुल थे आपके एग्जाम के लिए वो मैं बताया हूँ। वो आज की इस वीडियो में भी मैं आपको वो सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। यानी तीसरी यानी कि उनचास तक हो गया, अब पचास के आगे हम देखते हैं कब तक कितने क्वेश्चन बनते हैं और मैं आपको बताऊंगा, आप लोग खुद ही देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन और आंसर, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि छायादोत्तर कविताओं के अंतर्गत किन कविताओं को स्थान दिया गया। तो उत्तर में आप लोगों को ये लिख देना है उत्तर पुस्तिका में कि छायादोत्तर काव्य के अंतर्गत छायादोत्तर प्रांत रचित, ठीक है, राष्ट्रीय सांस्कृतिक कविताएं तथा वैयक्तिक प्रगीत, ठीक है, प्रगीतों को इनका स्थान दिया गया है, या फिर वह धारा आती है जिसे जवानी व मस्तानी का काव्य भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन यानी इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, इक्यावन नंबर से हम समझेंगे लिखा है कि प्रगतिवाद, ठीक है, प्रगतिवाद युग कब से कब तक माना जाता है। यहाँ पर प्रगतिवाद, प्रगतिवाद एक युग है, एक काल है, आप लोग कह सकते हैं ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर युग नहीं लिखा तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसका नाम है प्रगतिवाद युग कब से कब तक माना जाता है। तो जो प्रगतिवाद युग का जो समय सीमा है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि समय सीमा बताइए यह कब से कब तक माना जाता है। तो आप लोगों को आंसर में लिख देना है कि प्रगतिवाद का जो समय सीमा है या फिर जो इसका जो प्रगतिवाद के जो कब से कब माना जाता है उसका जो सन है वो 1936 ईस्वी से 1943 ईस्वी तक प्रगतिवाद युग माना जाता है, ठीक है। जो इसका काल है वो 1936 से 1943 तक माना जाता है, ठीक है। और हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि प्रगतिवाद को परिभाषित कीजिए। तो प्रगतिवाद क्या है इसके बारे में आप लोगों को लिखना है, परिभाषित कीजिए, ठीक है। तो हम आपको आंसर बताएंगे। लिखा है इसमें कि प्रगतिवाद को परिभाषित करते हुए शिवदान सिंह चौहान ने कहा, प्रगतिवाद साहित्य की धारा नहीं, साहित्य का मार्क्सवादी दृष्टिकोण है जिसे रस सिद्धांत सहित, ठीक है, रस सिद्धांत साहित्य की धारा नहीं, साहित्य का प्राचीन आध्यात्मिक दृष्टिकोण है। अतः प्रगतिवाद को, ठीक है, प्रगतिवाद को सौंदर्य, ठीक है, सौंदर्य शास्त्र संबंधी मार्क, ठीक है, मार्क्सीय दृष्टिकोण का हिंदी नामकरण समझना चाहिए। तो ये रहा प्रगतिवाद को परिभाषित का जो अर्थ है ये रहा, यानी कि शिवदान सिंह चौहान के द्वारा ये कहा गया है, ठीक है। इन्होंने इस नज़रिए से या इस तरह से प्रगतिवाद युग को परिभाषित किया है, ये ध्यान में रखिएगा। तो ये मैं आपको बता दूं, जो भी छात्र वीडियो को देख रहे हैं जिनको समझ में नहीं आ रहा, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को अच्छे से समझना है तो एक बार में किसी को भी कोई चीज़ समझ में नहीं आती, इसको आप लोगों को दोबारा वीडियो देख लेनी है, दोबारा समझ में आए तो दोबारा देख लीजिए, फिर चौथी बार भी देख लीजिए, मैं गारंटी के साथ सकता हूं तो आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर पूरी तरह समझ में आ जाएगा अगर दो से तीन चार बार आप वीडियो देखेंगे तो। या फिर नहीं भी वीडियो देखनी है तो इस पूरे का पूरे का जो क्वेश्चन है और आंसर है इसका Telegram चैनल पर मैं पूरा का पूरा पीडीएफ डालूंगा, तो आप लोग डाउनलोड करके आसानी से बाद में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। लेकिन पहले वीडियो देखिए, उसके बाद Telegram चैनल पे मैं आपको बताऊंगा तो कहाँ से आप लोगों की पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में लिखा है कि तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि प्रगतिशील काव्य धारा के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाओं का नाम लिखिए। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। इसमें लिखा है कि प्रगतिशील काव्य धारा के प्रमुख कवि, ओके, ठीक है, प्रगतिशील काव्य धारा के प्रमुख कवि निम्नलिखित हैं, आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे भी जा चुके हैं, इस बार भी आ सकता है। तो आंसर में आप लोगों को लिख देना कि काव्य धारा के मुख्य जो प्रमुख कवि हैं या मुख्य जो लेखक है वो वो और उनकी रचनाएं निम्नांकित हैं या फिर निम्नलिखित हैं। तो पहला जो है मैं आपको बता दूं नागार्जुन, नागार्जुन कवि हैं, ठीक है। उसके बाद केदारनाथ है, अग्रवाल है, त्रिलोचन है, शिवमंगल सिंह सुमन है। तो सभी के सामने सभी की कृतियां लिखी हैं। तो पहले पढ़ेंगे नागार्जुन। नागार्जुन की जो प्रमुख कृतियां हैं या प्रमुख रचनाएं हैं वो है युगधारा, प्यासी परथाई, ठीक है, प्यासी पथराई आँखें, ओके। अगला है सतरंगे पंखों वाली, और इसमें लिखा है तालाबों, ठीक है, सॉरी तालाब की मछलियाँ और भस्मांकुर, ओके। तो ये रही नागार्जुन की प्रमुख, ठीक है, इनकी जो प्रमुख रचनाएँ या कृतियाँ हैं। नेक्स्ट आ जाता है इसमें, नेक्स्ट इसमें आ जाता है कि केदारनाथ, केदारनाथ की जो प्रमुख कृतियाँ हैं केदारनाथ अग्रवाल की, वो यहाँ पर है। लिखा है कि युग की गंगा, नदी के बादल, फूल नहीं रंग बोलते हैं। तो ये प्रमुख जो कृतियाँ हैं, रचनाएँ हैं, वो केदारनाथ की हो गई। और जो त्रिलोचन जी की हैं वो है धरती, मिट्टी की बारात, उस जनपद का कवि हूँ। तो ये प्रमुख कवियाँ हैं, जो कृतियाँ हैं वो त्रिलोचन जी की हैं। ध्यान में रखिएगा, एक एक क्वेश्चन मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वही बता रहा हूँ। नेक्स्ट इसमें है शिवमंगल सिंह सुमन। शिवमंगल सिंह की जो प्रमुख कृतियाँ हैं वो है हिल्लोल, ठीक है, हिल्लोल। अगला नेक्स्ट है जीवन के गान। अगला नेक्स्ट है प्रलय सृजन, और नेक्स्ट है विंध्या हिमालय। तो ये जो प्रमुख कवि हैं और उनकी जो कृतियाँ हैं ये मैं आप लोगों लोगों को बताया हूँ। अगर आप लोग ध्यान से समझेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी एग्जाम में, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रगतिवाद को किन्हीं चार प्रकृतियों का उल्लेख कीजिए। तो इस वीडियो में मैं जो क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं आपको बता दूँ, पहले ये भी जानकारी दे दूँ, मैं पहले बताने के लिए भूल गया हूँ कि इस वीडियो में जो क्वेश्चन होने वाले हैं BA Hindi model question paper, यानी कि बीए की हिंदी के क्वेश्चन है, और ये BA first year, second year, third year तीनों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी को मालूम है नई शिक्षा नीति के हिसाब से ये जो सारे क्वेश्चन है वो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है आप लोग के काफ़ी हेल्पफुल तो होंगे ही, और ये जो क्वेश्चन है ये टॉप लेवल के क्वेश्चन है, ये आप लोग जो समझ में आ रहा है क्वेश्चन उसको आप लोग नोट डाउन भी कर लीजिएगा, और जिससे आप लोगों को बाद में भी पढ़ने में आसानी भी होगी, ओके। और ये जो सारे क्वेश्चन हैं मैंने आपको बता दिया, पीडीएफ मिली जाएगी। फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम पढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है। लिखा है कि प्रगतिवाद के किन्हीं चार प्रकृतियों का उल्लेख कीजिए। तो जो प्रगतिवाद के किन्हीं जो चार ठीक है प्रवृत्तियां हैं उनका नाम आप लोगों को निम्नलिखित करके लिखना है कि निम्नलिखित जो प्रगतिवाद की चार विशेषताएं निम्नलिखित हैं। एक नंबर है सामाजिक स्वा, ठीक है, सामाजिक व्यवस्था के प्रति असंतोष। नेक्स्ट है शोषित वर्ग के प्रति सहानुभूति एवं क्रांति का आह्वान। और नेक्स्ट है नारी, ठीक है, स्वतंत्रता की पुकार। और नेक्स्ट है कला के प्रति नवीन दृष्टिकोण, ओके। तो ये रहे इस क्वेश्चन के आंसर। और ये अगर आप लोग प्रवृत्तियाँ या फिर इसकी जो चार विशेषताएं ध्यान में रखेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी, क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रयोगवाद का जन्म किसके विरोध से हुआ? तो जो प्रयोगवाद का जन्म है वो किसके विरोध से हुआ उसका नाम हम पढ़ेंगे और आप लोगों को बताएंगे भी। लिखा है कि आधुनिक हिंदी कवि कविता में आधुनिक हिंदी कविता में प्रयोगवाद का जन्म छायावाद की अतिशय, ठीक है, अशारीरिक, ठीक है, अशारीरिक कल्पना, सूक्ष्मतावादी, सौंदर्यवाद, ठीक है, सौंदर्य बोध एवं एकांगिता के विरोध से हुआ है। ये ध्यान में रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि प्रयोगवाद का जन्म किसके विरोध से हुआ था। तो आधुनिक हिंदी कविता में प्रयोगवाद का जन्म छायावाद की अतिशय अशारीरिक कल्पना, सूक्ष्मतावादी, सौंदर्य बोध एवं एकांगिता के विरोध से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रयोगवाद का जो प्रवर्तक माना जाता है वो आप लोगों को पढ़ने को भी मिल जाएगा। लिखा है प्रयोगवाद के प्रवर्तन, ठीक है, प्रयोगवाद के प्रवर्तन का सच्चा श्रेय अज्ञेय जी को दिया जाता है। अज्ञेय जी ने प्रयोगवादी कविताओं को जन सामान्य के सामने ले आने के लिए विभिन्न सप्तकों, ठीक है, विभिन्न सप्तकों का संपादन एवं प्रकाशन किया है। तो मैं आपको बता दूं, प्रयोगवाद से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो सब जो सप्तक हैं आप लोगों को आगे क्वेश्चन का आंसर मिलेगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि सप्तक क्या है और सप्तक से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि प्रयोगवाद के प्रमुख कवियों का नामोल्लेख कीजिए। जो प्रयोगवाद के जो प्रमुख कवि हैं उनका क्या क्या नाम है। तो पहले जो है वो सच सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य यानी कि अज्ञेय। आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है, तो आप लोगों को लिख देना है कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन, ठीक है, वात्स्यायन। तो अज्ञेय जो है इनकी उपाधि मिली है अज्ञेय, ठीक है, जो अज्ञेय है इनका जो पूरा नाम है यहीं से स्टार्ट होता है और यहाँ तक अज्ञेय तक, तो अज्ञेय जो है वो उपाधि मिली है इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि नेक्स्ट जो कवि हैं वो हैं डॉक्टर रामविलास शर्मा। नेक्स्ट है गिरजा कुमार माथुर और नेक्स्ट है डॉक्टर प्रभाकर माचवे और अगले हैं यानी नेक्स्ट नेमीचंद जैन और अगले हैं भारत भूषण अग्रवाल और नेक्स्ट हैं मुक्तिबोध, शमशेर बहादुर सिंह, हरिनारायण व्यास, नरेश मेहता, धर्मवीर भारती, रघुवीर सहाय इत्यादि या फिर आदि। ये प्रमुख कवि हैं जो कि प्रयोगवाद के हैं, ठीक है, प्रयोगवाद युग के। तो आप लोगों को ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नई कविता से संबंधित भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। लिखा है कि नई कविता का उद्भव किस काव्यधारा के अवसान के उपरांत हुआ। तो नई कविता का उद्भव जो है किस काव्यधारा के उपरांत से हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ। आंसर में लिखा है कि नई कविता का उद्भव प्रयोगवादी कविता के अवसान के उपरांत हुआ। ध्यान में रखिएगा, नई कविता का उद्भव प्रयोगवादी कविता के अवसान के उपरांत हुआ, ठीक है। ऐतिहासिक दृष्टि से विचार करने पर यह तथ्य, ठीक है, यह तथ्य उभर कर सामने आता है कि सन 1950 तक प्रयोग की एकांतिक वृत्ति के कारण आकर्षण कम हो गया। कविता अब चमत्कारवादी, रूपवादी रूढ़ियों, ठीक है, रूढ़ियों के बंधनों को तोड़कर पूरे जीवन को सामने लाने का संघर्ष करने लगी। उसके लिए एक नए नाम की ज़रूरत महसूस की गई, अतः इसे नई कविता के नाम से संबोधित किया गया। तो ये आप लोग को याद कर लेना, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है नई कविता से संबंधित जो है। ओके, तो नई कविता का उदर भाव या फिर आप लोग कैसे इसका कैसे विकास हुआ, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हुआ, ठीक है, पूरा का पूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि नई कविता के प्रमुख कवियों का नाम लिखिए। तो नई कविता जो है उसके जो प्रमुख कवि हैं, मुख्य कवि हैं, उनका जो नाम है वो निम्नवत है, जो कि एक एक करके हम आपको बताएंगे। लिखा है कि नई कविता के सर्जकों की संख्या तो बहुत रही है, किंतु इनमें से प्रमुख जो हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। अज्ञेय, यानी कि आपने भी ऊपर पढ़ा ही, ठीक है, ऊपर पढ़ा ही, उनका नाम क्या था आप लोग ने अच्छे से पढ़ ही लिया है कि सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्सल, अज्ञेय, ठीक है। तो ये जो प्रमुख कवि हैं वो नई कविता के हैं, ठीक है। और इसमें आप लोगों को मिल जाएगा मुक्तिबोध, गिरिजा कुमार माथुर, धर्मवीर भारती, भवानी प्रसाद मिश्र, नरेश मेहता, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, कुंवर नारायण, जगदीश गुप्त, दुष्यंत कुमार, श्रीकांत वर्मा, रघुवीर सहाय, प्रताप नारायण त्रिपाठी, विजय देव नारायण शाही, ठीक है, विजय देव नारायण शाही, कीर्ति चौधरी और मदन वात्स्यायन आदि इत्यादि जो है वो नई कविता के प्रमुख कवि हैं, जो कि निम्नवत आपके सामने यहाँ पर देखने को मिले ही है। ये ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन कि नई कविता के प्रमुख कवि या मुख्य कवियों का वर्णन कीजिए या फिर उनके नाम लिखिए, नामोल्लेख कीजिए। तो आप लोगों को यही सारे कवि के नाम लिख देना है। हालांकि ये तो बहुत सारे हो गए कवि, आप लोग पाँच से छः कवि का नाम भी लिख देंगे। तो ये जो क्वेश्चन है, यानी कि सारे क्वेश्चन जो है अतिलघुत्तरीय के हैं, तो आप लोगों को पूरे के पूरे जो भी अतिलघुत्तरीय का जो मार्क्स फिक्स किया गया है उसी के आधार पर आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि नकेनवाद से संबंधित कवियों के नाम लिखिए। तो नकेनवाद से संबंधित जो कवियाँ, कवियों के नाम है वो निम्नवत हैं। लिखा है कि नकेनवाद से संबंधित कवि, ठीक है, नलिन बिलोचन शर्मा, केस, ठीक है, केसरी कुमार तथा नरेश मेहता हैं। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नकेनवाद से संबंधित कवियों के जो नाम हैं वो हैं बिलोचन शर्मा, केसरी शर्मा तथा नरेश मेहता हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवगीत के प्रमुख रचनाकारों का नामोल्लेख कीजिए। तो नवगीत के जो प्रमुख रचनाकार हैं या फिर उसके जो वर्णाकार हैं उनके नाम लिखना है आप लोगों को। तो निम्नवत है, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि करके जो प्रमुख नवगीत के अग्रलिखित हैं वो हैं जानकी बल्लभ शास्त्री जी, शिव मंगल सिंह सुमन, ठाकुर प्रसाद सिंह, ठीक है, मणि, ठीक है, मणि मधुकर, और अगले हैं बाल स्वरूप राही, और नेक्स्ट हैं सोम ठाकुर, और नेक्स्ट हैं ओम प्रकाश सिंह इत्यादि। तो ये जो प्रमुख कवि हैं या फिर जो प्रमुख लेखक हैं ये हैं नवगीत के प्रमुख रचनाकार, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। आपके एग्जाम में ये भी आ सकता है कि मो रामधारी सिंह दिनकर का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। जीवन परिचय में आप लोगों को पाँच छः छः लाइन में लिखना है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ सिर्फ क्वेश्चन पूछा गया कि इनका जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो आंसर में आप लोगों को लिख देना है रामधारी सिंह दिनकर का जन्म, ठीक है, बिहार राज्य स्थित, ठीक है, मुंगेर जिले के सिमरिया, ठीक है, मिथिलांचल का प्रसिद्ध तीर्थ, यानी कि यहाँ पर आप लोग इनका जो जन्म है रामधारी सिंह दिनकर का, वो बिहार में हुआ था, बिहार राज्य में, जो कि मुंगेर ज़िले में हुआ था, ठीक है, मुंगेर ज़िले के सिमरिया में, जो कि मिथिलांचल का प्रसिद्ध तीर्थ है, ओके, नामक ग्राम में तेईस सितंबर सन 1908 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तो रामधारी सिंह का जो जन्म है वो सन यानी कि तेईस सितंबर सन 1908 ईस्वी में बिहार के मुंगेर ज़िले में, मुंगेर ज़िले में हुआ था। तो ये रहा इसका आंसर। दिनकर जी की मृत्यु कब हुई थी? तो आप लोगों को रामधारी सिंह दिनकर की जो मृत्यु है, इनका पूरा नाम है रामधारी सिंह दिनकर। तो रामधारी सिंह दिनकर की जो मृत्यु है यानी कि देहांत जो हुआ था इनका, वो हुआ था चौदह अप्रैल सन उन्नीस सौ चौहत्तर को मद्रास तमिलनाडु में इनकी देहावसान या इनका देहांत हुआ था। तो याद रखिएगा इनके देहांत के बारे में और इनके जन्म के बारे में। जन्म बिहार में हुआ था, ठीक है, और इनकी जो मृत्यु यानी कि देहांत जो हुआ था वो मद्रास तमिलनाडु में हुई थी, याद रखिएगा। दिनकर जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं वो निम्नवत हैं, जो कि मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसका वो यही कह रहा है कि दिनकर की रचनाएँ जो हैं वो क्या हैं। तो रचनाएँ जो निम्नलिखित हैं या अग्रलिखित हैं, लिखा है कि नंबर एक है रेणुका है, दूसरी है ठीक है प्रणभंग, और नेक्स्ट है हुंकार, रसवंती है, द्वंत गीत है, कुरुक्षेत्र है, सामधेनी है, बापू है, रश्मिरथी है, नीम के पत्ते हैं, रेती का फूल है, उर्वशी, सीपी और शंख इत्यादि इनके जो प्रमुख रचनाएं हैं जो आपके सामने निम्नवत थी। ओके, नेक्स्ट इसी में क्वेश्चन है कि दिनकर जी को किस रचना का साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, यानी रामधारी सिंह दिनकर जी को, ठीक है, किस रचना पे इनको साहित्यिक अकादमी से पुरस्कार से सम्मानित या फिर इनको पुरस्कृत किया गया था, ऐसा आंसर, ऐसा क्वेश्चन भी हो सकता है। तो दिनकर जी को यानी रामधारी सिंह दिनकर जी को संस्कृत के चार अध्याय, ठीक है, संस्कृत के चार अध्याय नामक रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है या फिर पुरस्कृत किया गया था। संस्कृत के चार अध्याय नामक रचना पर, ध्यान रखिएगा, संस्कृत के चार अध्याय नामक पुस्तक पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित या पुरस्कृत किया गया था। तो ये रहे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप इसी तरह के और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली है, आप लोग वहां पर बताइए, तो हम नेक्स्ट वीडियो में और भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करेंगे जो कि हिंदी से संबंधित होंगे। कोई भी क्वेश्चन में आप लोग कुछ डाउट होगा तो बेशक कमेंट करके पूछे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर आप लोगों को जो पूरा का पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर यानी कि जो क्वेश्चन और आंसर है दोनों के दोनों मिल जाएंगे, तो आप लोग आसानी से डाउनलोड करके आसानी से पढ़ते रहिएगा बाद में, ठीक है, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव तो बेशक कमेंट पे पूछिए। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ। अब तक के लिए जय हिंद।